Hello everyone, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अफ्रीका महाद्वीप से संबंधित कुछ IMPORTANT QUESTIONS के बारे में। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, आपका पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से एशिया के बाद जो आपका सेकंड पोजीशन पर है वह कौन सा महाद्वीप है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है अफ्रीका महाद्वीप। दोस्तों सबसे पहले आपका आता है एशिया महाद्वीप, उसके बाद आता है आपका अफ्रीका महाद्वीप, फिर आता है आपका नॉर्थ अमेरिका, उसके बाद आता है आपका साउथ अमेरिका, फिर आपका आता है अंटार्कटिका महाद्वीप, उसके बाद आपका यूरोप आता है। दोस्तों लास्ट में जो आपका है वह आपका आता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो दोस्तों ये आपके सात महाद्वीप है जिनका क्रम आप लोग से पूछा जाता है, तो याद रखिएगा, ठीक है। सेकंड पोजीशन पर कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि किस महाद्वीप में कर्क, मकर और विषुवत तीनों रेखाएं गुजरती हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है अफ्रीका महाद्वीप है। अफ्रीका महाद्वीप से दोस्तों आपका जो है तीनों रेखाएं गुजरती हैं, आपका कर्क रेखा भी गुजरती है, मकर रेखा और आपका जो है विषुवत रेखा भी गुजरती है, ठीक है। तो तीनों रेखाएं जो आपका है एकमात्र अफ्रीका महाद्वीप से ही गुजरने वाली हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका के उत्तर पूर्व के त्रिभुजाकार हिस्से को क्या कहा जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी है, जिसको बोलते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ठीक है। दोस्तों ये आपका जैसे मान लीजिए अफ्रीका महाद्वीप है, तो इसका जो आपका उत्तर पूर्वी वाला जो क्षेत्र है, ये आपका जो सींग के अकॉर्डिंग है, इसको ही हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है। दोस्तों ये आपका जो क्षेत्र है आपका पशुपालन के लिए जाना जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि सहारा मरुस्थल में खालिस्तान नामक जनजाति पाई जाती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी है, जो कि है बद्दू जनजाति। दोस्तों सहारा मरुस्थल में जो आपका है वह बद्दू नामक जनजाति पाई जाती है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि वह झील जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर स्थित है वह कौन सी है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है विक्टोरिया झील। दोस्तों जो आपका विक्टोरिया झील है वह आपका जीरो डिग्री यानी कि जो आपका विषुवत रेखा पर स्थित है। यह आपका दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप की सबसे मीठे पानी की झील है, ठीक है। और दोस्तों विश्व में जो आपका है विक्टोरिया झील का सेकंड रैंक है, इसमें फर्स्ट रैंक पर आपका जो है सुपीरियर झील है, सबसे बड़ी झीलों में से। सुपीरियर झील के बाद जो आपका सेकंड रैंक पर आती है दोस्तों आपका विक्टोरिया झील आती है, जो कि कहाँ अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि आसवान बांध किस नदी पर स्थित है। आसवान बांध किस नदी पर स्थित है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है नील नदी पर। दोस्तों आसवान बांध जो आपका है वह नील नदी पर स्थित है, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट आपका है कि कर्क रेखा को राजस्थान में दो बार काटने वाली नदी कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका ए है, जो कि माही नदी। दोस्तों जो आपका भारत देश में जो आपका कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है वह आपका माही नदी है। ठीक है, तो आप लोग याद रखिए, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपका है कि विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली अफ्रीकन नदी कौन सी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका बी है, जो कि कांगो रिवर। दोस्तों जो आपका कांगो नदी है इसका एक और नाम मिलता है जायरे। तो याद रखिएगा जो आपका कांगो नदी है दोस्तों ये आपका विषुवत रेखा का है या फिर आप भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मकर रेखा को दो बार काटने वाली अफ्रीकन नदी कौन सी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका डी है, लिम्पोपो रिवर। दोस्तों जो आपका लिम्पोपो नदी है ये मकर रेखा को दो बार काटती है। दोस्तों आप लोग याद रखिएगा जो आपका कर्क रेखा है इसको माही नदी दो बार काटती है। इसके बाद जो आपका भूमध्य रेखा है इसको कांगो रिवर दो बार काटती है, कांगो नदी। उसके बाद जो आपका भू जो आपका मकर रेखा है इसको आपका लिम्पोपो नदी है जो आपका दो बार काटती है। तो तीनों नदियां याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका के किस शहर को स्वर्ण नगर भी कहते हैं? तो इसका जो correct answer option number C है, जोहान्सबर्ग। ठीक है, जोहान्सबर्ग को जो आपका स्वर्ण नगर के नाम से भी जाना जाता है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका के सुदूर उत्तर में कौन सा मरुस्थल पाया जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है सहारा मरुस्थल। दोस्तों अगर आप अफ्रीका का मैप देखेंगे तो ये आपका जो उत्तर वाला क्षेत्र है यहीं पर जो आपका है सहारा मरुस्थल स्थित है। ठीक है, तो याद रखिएगा अफ्रीका के उत्तर में जो आपका मरुस्थल है वो आपका सहारा मरुस्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका महाद्वीप में शामिल होने वाला चौवनवा देश कौन सा है? तो इसमें जो करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी है, जो कि है दक्षिणी सूडान। ठीक है, तो याद रखिएगा सी नंबर आपका करेक्ट आंसर होगा। अफ्रीका महाद्वीप में शामिल होने वाला जो चौवनवा देश है वह आपका दक्षिणी सूडान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि धात्विक खनिजों की दृष्टि से अग्रणी पठार कटंगा का पठार किस देश में स्थित है? जो आपका कटंगा का पठार है वह किस देश में स्थित है आपसे पूछा गया है। तो इसका जो correct answer option number C है, जो कि है कांगो। दोस्तों कांगो देश में जो आपका है कटंगा का पठार स्थित है, जो कि धात्विक खनिजों की जो आपकी दृष्टि से बहुत ही अग्रणी पठार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि विश्व में सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? तो इसमें जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका बी है, अफ्रीका महाद्वीप। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में सर्वाधिक देश स्थित हैं, इसलिए आपको जो है अग्रणी कौन सा है, अफ्रीका महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका जो है सी है, सेशेल्स। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप का सबसे छोटा देश जो आपका है सेशेल्स है। अगर आपसे पूछा जाता है कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है तो अल्जीरिया। जो आपका अल्जीरिया है दोस्तों वह आपका क्षेत्रफल में सबसे बड़ा देश है। लेकिन अगर आपसे जनसंख्या में पूछता है कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस देश में है, तब आपका जो करेक्ट आंसर होगा नाइजीरिया होगा। कौन सा? नाइजीरिया। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होइएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि विश्व में सबसे गर्म महाद्वीप कौन सा है? तो इसमें भी आपका जो करेक्ट आंसर है अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप विश्व में सबसे गर्म महाद्वीप है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि जोहान्सबर्ग दक्षिणी अफ्रीका विश्व का प्रमुख खालिस्तान उत्पादक क्षेत्र है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, जो कि है सोना। दोस्तों जोहान्सबर्ग जो आपका दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, ये आपका सोना उत्पादन के लिए जाना जाता है। इसको स्वर्ण नगर भी कहते हैं, अभी हमने देखा स्वर्ण नगर भी इसको कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि भविष्य का महाद्वीप किसे कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है अफ्रीका महाद्वीप को। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप को भविष्य का महाद्वीप भी कहा जाता है और इसे अंध महाद्वीप भी कहा जाता है और काला महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि जनजातियों का महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि अफ्रीका महाद्वीप। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप को जनजातियों का महाद्वीप भी कहा जाता है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जनजातियों का निवास स्थान है वह आपका अफ्रीका महाद्वीप में ही है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि कौन सी संधि यूरोप व अफ्रीका को जोड़ती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका बी है जिब्राल्टर जल संधि, ठीक है, जो आपका जिब्राल्टर जल संधि है आपका यूरोप व अफ्रीका को जोड़ती है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहा जाता है? तो इसका भी आंसर जो आपका होगा जिब्राल्टर जलसंधि होगा। दोस्तों जिब्राल्टर जलसंधि को भूमध्य सागर की कुंजी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि नील नदी का उद्गम किस झील से होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका बी ए है, सॉरी, जो आपका विक्टोरिया झील। दोस्तों विक्टोरिया झील से जो है आपका है नील नदी का उद्गम स्थान है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि नील नदी का समापन किस में होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका सी है भूमध्य सागर में। नील नदी का जो आपका उद्गम स्थान है वो दोस्तों आपका विक्टोरिया झील है, लेकिन जो इसका जो समापन है आपका उत्तर में जाके आपका भूमध्य सागर में मिल जाती है, ठीक है। तो आप लोग का जो करेक्ट आंसर है भूमध्य सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि एटलस पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि अफ्रीका महाद्वीप में। दोस्तों जो आपका एटलस पर्वत है आपका अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, तो याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि किलिमंजारो। दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप की जो आपकी सबसे ऊंची चोटी है किलिमंजारो है और यह आपका एक ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि विश्व का सबसे गर्म तथा सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है सहारा मरुस्थल। दोस्तों सहारा मरुस्थल जो आपका है विश्व का सबसे गर्म तथा सबसे बड़ा मरुस्थल है, ठीक है, जो कि आपका उत्तरी जो आपका अफ्रीका का जो आपका उत्तरी वाला क्षेत्र है यहाँ पर इसका है पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका बी है, जो कि है बुशमैन। दोस्तों बुशमैन जनजाति जो आपका है वह कालाहारी मरुस्थल में पाई जाती है। जो आपका कालाहारी मरुस्थल दोस्तों आपका बोत्सवाना और आपका जो है दक्षिणी अफ्रीका वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर इसका जो है कालाहारी मरुस्थल पाया जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका महाद्वीप में किम्बरले की खान कहाँ है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर आपका जो है दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में है। दोस्तों जो आपका किम्बरले की खान है ये आपका हीरा के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, तो याद रखिएगा कहाँ पर ये आपका स्थित है, दक्षिणी अफ्रीका में स्थित है किम्बरले की खान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अफ्रीका महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों को क्या कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है सवाना। दोस्तों जो आपका उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है उनको सवाना कहा जाता है। वहीं जो आपका शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है तो उनको दोस्तों आपका जो है वेल्ड्स कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को याद रखना है सवाना जो आपके उष्णकटिबंधीय हैं और जो आपके बेल्ड हैं वे आपके शीतोष्ण कटिबंधीय हैं। उष्णकटिबंधीय मतलब होता है दोस्तों जो कठोर घास होती है तो उसको सवाना कहते हैं, जो आपका मुलायम घास होती है उसको बेल्ड कहा जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो दोस्तों ये रहे आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके अफ्रीका महाद्वीप से संबंधित थे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो दोस्तों प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।